मैं जानता हूं इन लोग को, नीरज उरज क्या है, कुछ नहीं है, सिर्फ भौंकना जानता है, सिर्फ भौंकेगा वो और कुछ नहीं कर सकता। वो भी बस तेजस्वी जी का। आज आप देख रहे हैं कि ये कहते हैं कि डबल इंजन की सरकार है, मगर ये तो दोनों अपने में, अपने अपने में तू छिनरी तो तू छिनरी, तू छिनरी तो तू छिनरी, यही चल रहा है। अरे मैं पूछना चाहता हूं नीतीश कुमार जी से, कब वो महिला का सम्मान किए? मैं उनका अंदरूनी बात नहीं जानता हूं क्या? जितना भी अधिकतर जदयू के अंदर जो भी नेता लोग हैं वो महिलाओं का कितना सम्मान करते हैं, मेरे पास सबूत है और मैं बिना सबूत के मैं कुछ नहीं बोलता हूं, बता देता हूं। अरे उन-, उनका स्टाइल है, उनका अपना अदा है, वो निराला है, वो शेरे बिहार हैं, हम लोग के शान हैं और युवाओं के जान हैं माननीय मोकामा विधायक anant singh।
क्या हाँ।
समझ गए कि डेली नीतीश कुमार दो ही चीज बोलते हैं, एक बिजली और एक रोड की बात करते हैं। कोई कह रहा है कि हमको विशेष राज का दर्जा दो, कोई कह रहा है कि नहीं इसको हम विशेष राज का दर्जा नहीं दे सकते हैं। माने क्या चल रहा है कि आप लोग को अगर थोड़ा सा भी शर्म बचा हुआ है, थोड़ा सा भी शर्म बचा हुआ है तो बिहार की भलाई के बारे में अगर अपना नाम आगे इतिहास में जिंदा रखना चाहते हैं तो हे ये छिनरी छिनरी वाला लड़ाई छोड़ दीजिए। आप देखिए कि महिला की बात आप करते हैं, क्या हाईकोर्ट किया? हाईकोर्ट ने आज संज्ञान, स्वतः संज्ञान लेकर के एफआईआर दर्ज करवाया। जदयू के विधायक बोलते हैं कि मरेगा तभी ना जनसंख्या कम होगा। सब मिट्टी में मिला दिए ना नीतीश कुमार, खत्म कर दिए ना। बड़े बड़े नेता लोग का कहते थे जयप्रकाश नारायण जी का हम ये करेंगे, तो वो सारा का सारा चीज माननीय मुख्यमंत्री जी ने धो दिया। हाँ, नीतीश कुमार जी ने अपने कौन महासचिव से चिट्ठी निकलवाया। उस दिन से ललन सिंह का मुंह का बोली कहां चला गया, किस बिल में घुस गया lalan singh, नहीं निकल रहा है मुंह से बोली, हैं? राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे।
विपक्षों के साथ बात करने की सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि उनके पास लॉजिक होता है, लॉजिक जिससे हमारा राज्य आगे बढ़ सके, लॉजिक जिसके चलते Twitter पर हमारे नेता बहुत सारे सवाल पूछते हैं, लेकिन जब जमीन पर आकर किसी विपक्ष के नेता से बात करने का मौका आपको मिलता है तो आपको सवाल पूछना चाहिए बिहार के उन परि-, परिदृश्यों के बारे में जो आपको जमीन पर दिखते हैं। यही परिदृश्य हमने कल देखा जब बच्चे बैठकर एग्जाम दे रहे थे, उनके पास लाइट नहीं था तो प्रशासन ने अपनी गाड़ियों का हेडलाइट जलाया और फिर उन्होंने परीक्षा दिया। हम चाहते हैं कि बंटू सिंह से पहला सवाल यही पूछे कि नीतीश कुमार ने कहा है कि हम शिक्षा को बहुत ऊपर ले गए हैं, म-, लड़कियों को साइकिल दे दी, और वही लड़कियां कल स्कॉर्पियो के, इनोवा के लाइट से परीक्षा दे रही थी।
अब आप बताइए प्रशांत भाई एक बात कि डेली नीतीश कुमार दो ही चीज बोलते हैं, एक बिजली और एक रोड की बात करते हैं। आज से जब से वो सरकार चला रहे हैं कि मैंने दो चीज बिहार को दिया, मगर आपने देखा परसों की कल हेडलाइट के बीच में परीक्षा बालिका लोग, छात्रा लोग जो दे रही थी, कितनी शर्म की बात है बिहार के लिए। और पूरे हिंदुस्तान में आज बिहार की जो हालत है, जो हम लोग का जो सर नीचे झुका हुआ है, क्या आपको हम बताएं। आज आप देख रहे हैं कि ये कहते हैं कि डबल इंजन की सरकार है, मगर ये तो दोनों अपने में, अपने अपने में तू छिनरी तो तू छिनरी, तू छिनरी तो तू छिनरी, यही चल रहा है। एक दूसरे पर इल्जाम लगाने में लगे हुए हैं। कोई कह रहा है कि हमको विशेष राज का दर्जा दो, कोई कह रहा है कि नहीं इसको हम विशेष राज का दर्जा नहीं दे सकते हैं। माने क्या चल रहा है? मुख्यमंत्री कुछ कहते हैं, उनके अगल बगल दाएं बाएं लोग कुछ बोलते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी एक डेढ़ महीना से जो गोता गोता मार के जो बैठे हुए हैं, ना ही कुछ बोल रहे हैं और ना ही कुछ कह रहे हैं। माने कोई इनका कोई बोलने का इस पर रह नहीं गया है। कहेंगे कि प्रति, उनके प्रवक्ता बोलेंगे कि प्रतिपक्ष के नेता कहाँ हैं। कोई पत्रकार भी पूछते हैं कि तेजस्वी जी तो बाहर ही रहते हैं। मगर एक बात मैं बता देना चाहता हूं आपके माध्यम से उन प्रवक्ताओं को कि आप लोग को अगर थोड़ा सा भी शर्म बचा हुआ है, थोड़ा सा भी शर्म बचा हुआ है, तो बिहार की भलाई के बारे में अगर अपना नाम आगे इतिहास में जिंदा रखना चाहते हैं तो हे ये छिनरी छिनरी वाला लड़ाई छोड़ दीजिए। आप देखिए कि महिला की बात आप करते हैं, क्या हाईकोर्ट किया? हाईकोर्ट ने आज संज्ञान, स्वतः संज्ञान लेकर के एफआईआर दर्ज करवाया। आप महिला की बात करते हैं कि महिला के चलते मैंने शराबबंदी की है, और महिला ही इनके प्रखंड अध्यक्ष शराब में पकड़ा रहे हैं, उन पर उसको पुलिस कुछ नहीं कर पा रही है। इनके सारे नेता जो हैं जो कि शराब के धंधा में लगे हुए हैं, मगर कहने को तो कुछ नहीं है।
पिछले सात दिन में पैंतीस लोग दारू पीकर मरा है।
उनके जदयू के विधायक बोलते हैं कि मरेगा तभी ना जनसंख्या कम होगा, हैं? जैसे लगता है कि वह अथी किए हुए है, क्या कहते हैं उसको, वही सबका देखभाल करता है, हैं? जिसके यहाँ जिसका जाता है ना उसको कितना दर्द होता है वो उसको पता नहीं है। वो जो कौन है गोपाल मंडल और ये कौन है वंदना गुप्ता, ये कौन किसका क्या लगता है जो एफआईआर भी करने नहीं दे रहा है सरकार और हाईकोर्ट संज्ञान लेके। मैं उन प्रवक्ताओं से पूछना चाहता हूं, मैं उन जदयू नेताओं से मैं पूछना चाहता हूं कि कहां चले गए आप लोग के नीतीश कुमार का सारा चीज सब मिट्टी में मिला दिए ना नीतीश कुमार, खत्म कर दिए ना। बड़े बड़े नेता लोग का कहते थे जयप्रकाश नारायण जी का हम ये करेंगे, तो वो सारा का सारा चीज माननीय मुख्यमंत्री जी ने धो दिया, हाथ साबुन लगा के सब धो दिया, कोई शर्म लिहाज नहीं उनको बचा हुआ है। बिहार की स्थिति क्या है, पुलिस को गोली मार रहा है, जहां पुलिस जा रही, पुलिस का इकबाल क्या है जी? सारा पुलिस का इकबाल इस सुशासन इसको कहते हैं, इस सुशासन में पुलिस का इकबाल एकदम खत्म हो चुका है। कुछ बचा है क्या बिहार में?
बंटू जी, विपक्ष का इकबाल क्या है? आप लोग एक बहुत बड़ा महा आंदोलन क्यों नहीं क्रिएट कर रहे हैं कि आप इसको या तो वापस लीजिए या तो इसको सही करिए?
आप आप देखिए एक बात को, आंदोलन तो हम लोग करने का तैयारी किए ही, हमारे नेता बेरोजगारी यात्रा निकालने का तैयारी किए, मगर बीच में कोरोना काल भी आ जा रहा है बार बार, इससे भी लोग परेशान हैं।
कितने लोग मर गए? हम्म
युवा आंदोलन किए, आप देखे
हम्म पीटा गया दौड़ाकर।
क्या किया गया, क्या हुआ हे, कहां अभी सब जेल में है, उस युवा का जिंदगी बर्बाद हो गया। जो व्यक्ति क्या मुख्यमंत्री जी की मान सकता है, जो व्यक्ति अगर कभी एक दो महीना में दो पैक शराब पी लिया, वो अगर वो पकड़ा गया उसको आप जेल भेज दिए, वो जेल जाके क्या बनेगा बाहर निकल के, ये तो सोच नहीं सकते हैं मुख्यमंत्री जी। अरे मैं पूछना चाहता हूं नीतीश कुमार जी से, कब वो महिला का सम्मान किए? मैं उनका अंदरूनी बात नहीं जानता हूं क्या? हैं? कुछ छुपा हुआ है क्या? जितना भी अधिकतर जदयू के अंदर जो भी नेता लोग हैं वो महिलाओं का कितना सम्मान करते हैं, मेरे पास सबूत है, और मैं बिना सबूत के मैं कुछ नहीं बोलता हूं, बता देता हूं। और कहता क्या है और करता क्या है, क्या ज्यादा बोले प्रशांत भाई।
ये लोग क्या मतलब Niraj कुमार और ललन सिंह, मतलब एक गुट जो है वो लगातार इस बात पर प्रेशर Twitter बना रहा है कि हमको विशेष राज्य दर्जा चाहिए। ये लोग काहे नहीं कुछ ऐसा पेश करता है जिससे हम लोग आगे ही बढ़ जाएं? अब मोदी जी का बात भी नहीं सुन रहे हैं।
अरे नीरज कुमार और ललन सिंह का हैसियत क्या है वो तो आरसीपी सिंह बता दिया, बता दिया ना, इनका तो नाम काट दिया था प्रचार में से।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
नीतीश कुमार जी ने अपने कौन महासचिव से चिट्ठी निकलवाया, उस दिन से lalan singh का मुंह का बोली कहां चला गया, किस बिल में घुस गया lalan singh, नहीं निकल रहा है मुंह से बोली, हैं?
हम्म
राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे। अरे इन लोग का कोई मुराद नहीं है, मैं जानता हूं इन लोग को। नीरज उरज क्या है, कुछ नहीं है, सिर्फ भौंकना जानता है, सिर्फ भौंकेगा वो और कुछ नहीं कर सकता। वो भी बस तेजस्वी जी का। तीसरे चीज पर उससे आप हैं पत्रकार तो क्वेश्चन आप ही का तो पत्रकार पूछा था, भड़क गया, उसको बयान नहीं देता है।
हम्म खिसिया गए थे।
हाँ, तो मैं पूछना चाहता हूं, नीरज कुमार है क्या? वो भौंकता है, उसको भौंकने के लिए रखे हुए है और कुछ नहीं। और lalan singh क्या है? वो लठैत है, लठैत बन के है। क्या इज्जत है lalan singh का, बताए तो। राष्ट्रीय अध्यक्ष था, सब कुछ किया, आरसीपी सिंह पर बार कर रहे थे, क्या हो गया नीतीश कुमार? क्या बोला आरसीपी सिंह कि हारमोनिया बजावे और नाचे के काम नहीं है। तो ललन बाबू आप हारमोनिया बजाते हैं क्या? क्या बोला हैं? अरे क्या बोला जाए, आप तो देखे सब मामला मैंने उठाया, लिपि सिंह का उठाया, पप्पू देवकांत का, अपने माननीय विधायक जी का मामला, मैंने कितना सबूत और ऑडियो, और मैं अभी भी रखा हुआ हूं प्रशांत जी, मैं दूंगा, मैं फिर वायरल करूंगा ऑडियो और वीडियो सब, मगर इस सरकार तो कुछ कर नहीं रही।
आखिरी सवाल, अरुण बाबू आए थे, जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी को बोल दिए सरल नेता, ये लोग क्या करेंगे?
हम्म।
क्या
अरे उन-, उनका स्टाइल है, उनका अपना अदा है, वो निराला है, वो शेरे बिहार हैं, हम लोग के शान हैं और युवाओं के जान हैं माननीय मोकामा विधायक anant singh।
हाँ।
समझ गए? ठीक है,
तेजस्वी यादव बनेंगे मुख्यमंत्री।
एकदम बनेंगे। देख लीजिएगा प्रशांत जी, उस दिन आपको मिठाई खिलाएंगे। उस, उस व्यक्ति में इतनी क्षमता है और इतनी बर्दाश्त करने की क्षमता है, कभी नहीं देखे होंगे उस व्यक्ति को गुस्सा करते हुए और कभी नहीं हर समय मुस्कुराते रहते हुए। संस्कार देखिए, और यही देखिए मुख्यमंत्री जी के, कभी कुछ कभी कुछ कभी क्या करेंगे कुछ समझे में नहीं आएगा। यही तो सबसे बड़ा खराब बात है कि समय आने पर ये लोग रूम में जाके छुप जाता है, कुछ बोलता ही नहीं है। आगे फिर बात करेंगे।
चलिए, बंटू सिंह थे, मेरा नाम prashant rai है, आप janta junction देख रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।